हेलो दोस्तों, Web3 का परिचय कोर्स में आपका स्वागत है। मेरा नाम अंजलि है और इस कोर्स में मैं आपकी गाइड रहूँगी। आज के पार्ट में हम बिटकॉइन की मूल बातें के बारे में बात करेंगे, बिटकॉइन के बेसिक्स और फंडामेंटल्स के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि हम सबको पता है, बिटकॉइन जो है वो एक क्रिप्टो करेंसी या डिजिटल पैसा है। तो डिजिटल मनी क्या होती है? ये कोई प्रिंटेड फॉर्म में, जो हमारे कागज़ के फॉर्म में या फिजिकल फॉर्म में जो मनी होती है, ये वो नहीं होती, ये डिजिटल मनी होती है, इसको क्रिप्टो करेंसी कहते हैं। और बिटकॉइन दुनिया की सबसे पुरानी क्रिप्टो करेंसी, सबसे पहली क्रिप्टो करेंसी और सबसे ज़्यादा एक्सेप्टेड क्रिप्टो करेंसी में आती है, नंबर वन पे आती है उस हिसाब से। और ये क्या करती है हमें, ये इंटरनेट पर हमें सुरक्षित और निर्बाध पीयर टू पीयर लेन देन की अनुमति देती है। मतलब हम दुनिया में किसी भी क्षेत्र में दो लोग अगर बैठे हैं दो दूसरे कोनों में, लेकिन अगर उनको आपस में कोई ट्रांजैक्शन करनी है, लेन देन करना है, तो वो पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन, ऐसा नहीं कि कोई सेंट्रल अथॉरिटी उसमें इन्वॉल्व है, पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन बहुत ही सुरक्षित और अच्छे तरीके से आप कर, को करने का जो है वो साधन देती है बिटकॉइन। तो बिटकॉइन, क्योंकि मैंने आपको बताया ये सबसे पुरानी क्रिप्टो करेंसी है, तो ये हमारी सतोशी नाकामोटो नाम के एक इंसान ने, जो स्यूडोनॉमस मतलब कि अननोन इंसान है, हमें नहीं पता कि ये असली कोई ऐसा इंसान एग्जिस्ट करता है या ये कोई नया कोई नाम उसने लेकर अपने आप को गुप्त रखा है। और 2008 8 में व्हाइट पेपर एक निकाला था जिसमें उसने बिटकॉइन के बारे में बात करी थी। तो ये तब बन के आ गई थी क्रिप्टो करेंसी। बिटकॉइन का जो आविष्कार था वो 2008 में हुआ था। और जैसा कि हमें पता है, बिटकॉइन एज अ क्रिप्टो करेंसी या ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड है। ये पॉइंट मैंने इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि बहुत लोग जो है वो बिटकॉइन और ब्लॉकचेन में कंफ्यूज कर जाते हैं। तो मैं आपको यहाँ समझाना चाहूंगी, ब्लॉकचेन जो है एक टेक्नोलॉजी है, एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, जिसमें कि बहुत सारी चीजें होती हैं, जिसमें डिसेंट्रलाइजेशन होती है, कोई इम्यूटेबिलिटी होती है, मतलब कुछ चीजें आप बदल नहीं सकते, उसमें नई चीजें ऐड कर सकते हो, डिसेंट्रलाइजेशन होती है, एक डेटाबेस होता है ब्लॉकचेन रिकॉर्ड्स का, ट्रांजैक्शंस का। और बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है जो कि ब्लॉकचेन के प्लेटफॉर्म के ऊपर बनी हुई है, उसको यूज करके जो क्रिप्टो करेंसी बनती है वो उसकी एप्लीकेशन है बिटकॉइन। तो इसलिए बिटकॉइन और ब्लॉकचेन में डिफरेंस है। अब हमें ये भी पता है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में सर्वसम्मति प्रोटोकॉल्स के साथ काम होता है, नए ब्लॉक ऐड होते हैं और ये प्रोटोकॉल कई तरीके के होते हैं। जैसा कि हमने बात करी थी proof of work, proof of stake, proof of authority, ऐसे करके बहुत सारे प्रोटोकॉल्स हैं। तो जो बिटकॉइन है वो प्रूफ ऑफ वर्क प्रोटोकॉल के ऊपर काम करता है। तो बिटकॉइन जो है वो डिसेंट्रलाइज्ड है। तो हमें पता है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर बिटकॉइन बनी है, क्योंकि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी डिसेंट्रलाइजेशन करवाती है तो बिटकॉइन भी एक डिसेंट्रलाइज्ड क्रिप्टो करेंसी है। जिस अब अगर हम बिटकॉइन के बारे में बात करें तो ट्रेडिंग वॉल्यूम के हिसाब से ये सबसे बड़ी क्रिप्टो करेंसी है, क्योंकि ये सबसे पहले आई थी, इसके फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रांग माने जाती हैं, इसकी टोकनॉमिक्स बहुत स्ट्रांग मानी जाती है। अच्छा, इसमें ये भी एक पॉइंट फिक्स है कि टोटल कितने बिटकॉइन इस आ, हमें हमेशा आएँगे वो फिक्स हैं, जो कि है 21 मिलियन। तो जो खोजे जाने वाले, जो माइन किए जाने वाले बिटकॉइन है, उनका नंबर फिक्स है और वो नंबर कितना है 21 मिलियन। एब्रीविएशन यानी इसका शॉर्टकट जो कि सारे एक्सचेंजेस पे यूज होता है वो है बीटीसी। ये दुनिया का सबसे पहला ओपन पेमेंट नेटवर्क है, जैसा कि मैंने बताया, इसमें कोई सेंट्रलाइजेशन अडॉप्टेड नहीं है, कोई रूल्स उस तरीके के नहीं है। दो लोग जिनके पास बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी है, एक किसी के पास, वो दूसरे किसी भी इंसान को जिसके पास एक वैलेट है बिटकॉइन का, वैलिड वॉलेट है, वो उसको भेज सकता है वो बिटकॉइन बड़ी आसानी से कुछ सेकंड्स में, और वो आराम से ये सारी जो पेमेंट्स हैं वो हो सकती हैं। तो ये काफी फास्ट पेमेंट नेटवर्क है। अब जिस प्रोसेस से, जिस प्रक्रिया से हम बिटकॉइन को जनरेट करते हैं, नए बिटकॉइन खोजते हैं, खोजना मतलब माइनिंग, तो उसको हम माइनिंग बोलते हैं। तो माइनिंग क्या करता है? माइनिंग, एक तो माइनिंग का काम है नए ब्लॉक्स को बिटकॉइन ब्लॉकचेन में ऐड करना। पर ये समझने वाली बात है कि जो ब्लॉकचेन में माइनिंग होती है उसका काम सिर्फ ब्लॉक ऐड करना नहीं होता, साथ-साथ में उसका काम ये भी होता है कि वो सुरक्षा बना के रखे ब्लॉकचेन की, इंटीग्रिटी बना के रखे। तो क्योंकि माइनिंग का प्रोसेस ऐसा होता है बिटकॉइन के केस में स्पेशली, क्योंकि वो काफी जटिल समस्या को सॉल्व करने में काफी टाइम लग जाता है, रिसोर्सेज लग जाते हैं, तो कोई भी उसको अगर हैक करने जाएगा तो उसको बहुत सारे ये म-, म-, करना पड़ेगा काम, तो इस वजह से बहुत मुश्किल है ब्लॉकचेन को तोड़ना। तो माइनिंग जो खोजने का प्रोसेस है वो ब्लॉक्स को ऐड करना ही नहीं है, ब्लॉकचेन को सुरक्षा देने प्रदान करने का भी है। तो बिटकॉइन जो है वो काफी सुरक्षित ब्लॉकचेन में से मानी जाती है। तो ये थे कुछ बिटकॉइन की प्रमुख बातें। मिलते हैं अगले लेसन में।